साथियों, एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए चार फैक्टर्स बहुत महत्वपूर्ण हैं। पहला, देश में मैन्युफैक्चरिंग कई गुना बढ़े और क्वालिटेटिवली कॉम्पिटिटिव होना चाहिए। और जैसे अभी कुछ साथियों ने कहा कि आज दुनिया में एक ऐसा वर्ग तैयार हुआ है जो कीमत से ज्यादा क्वालिटी पर फोकस करता है और हमें इस चीज को एड्रेस करना ही पड़ेगा। दूसरा, ट्रांसपोर्ट की लॉजिस्टिक्स की दिक्कतें दूर हो, इसमें राज्य सरकारों को भी, केंद्र सरकार को भी और जो भी प्राइवेट उसमें प्लेयर्स होते हैं, इन सबने अपनी भूमिका निभानी होगी। तीसरा, exports के साथ सरकार कंधे से कंधा मिलाकर के चले। ये कोई राज्य सरकारें इसमें अगर इन्वॉल्व नहीं है, राज्य में जो प्रकार की एक्सपोर्ट काउंसिल्स हैं वो अगर इन्वॉल्व नहीं है और कोई एक व्यापारी अपने तरीके से एक्सपोर्ट करता रहता है आइसोलेटेड वर्ल्ड में, तो हमें जो परिणाम चाहिए वो नहीं मिलेंगे। हमें मिलकर के ही प्रयास करना होगा। और चौथा फैक्टर है जो आज के इस आयोजन से जुड़ा है और वो है भारतीय प्रोडक्ट्स के लिए इंटरनेशनल मार्केट। ये चारों फैक्टर्स एकजुट होंगे तभी भारत का लोकल ग्लोबल होगा, तभी Make In India for the world के लक्ष्य को हम बेहतर तरीके से हासिल कर पाएंगे।